नहीं हैं, सब कमा सकते हैं, कमारें और भी कमाएंगे, लेकिन धन कमाने के साथ साथ दुआएं कमानी हैं, ब्लेसिंग्स कमानी हैं, क्योंकि धन हमारे घर में सिरफ चीजे लेकर आएगा, ब्लेसिंग्स हमारे घर में खुशी, सुख, प्यार लेकर आएगा, तो कभी भी कारो लेकर आया आपको एक दुकानदार अगर सबजी फ्रूट के लिफाफे में एक सड़ा वा फ्रूट भी देता है ना होता है ना कभी-कभी चार अच्छे उपर नीचे एक पता है आपको जान पूछ के उसने रख दिया घर आकर उसको कैसे कैसे बॉल्स भेजते हैं भेजते है एक एपल के लिए भी हम किसी को कौन सी एनर्जी देते हैं तो यह हमें ध्यान रखना है और यह अगर हमें कोई फ्रूट वाला कहे नहीं आज फ्रेश नहीं है आप मेरे से नहीं लो तो हम उसको कौन सी एनर्जी देते हैं क्यूंकि उसने अपने फाइदे से पहले हमारा फ पाइदा सोचा, तो धन तो कमाया ही कमाया, लेकिन साथ में क्या कमाएंगे, क्या ऐसे दुकान दर कभी मिलता है आपको, चो कहते हैं, आज मेरे से नहीं लो ब्रेड फ्रेश नहीं है, फ्रूट फ्रेश नहीं है, ऐसे मिलते हैं कभी-कभी, मिलते हैं न कभी-कभी, of course मिलते ह घर जाने के बाद हम उनको कैसी एनरजी देते हैं कितना अच्छा सोचते हैं उनके लिए और फिर हम वो बाद सिरफ अपने तक नहीं रखते हैं चार-पांच लोगों को बताते हैं आज पते क्या हुआ आज पते क्या हुआ बताओ दुकानदार कितनी कमाल का है वो चार-पांच लोग भी फिर उसके बारे में कैसा सोचेंगे उस दिन उस दुकानदार ने पैसे नहीं कमाए उस दिन उसका नुकसान हुआ पैसों के मामले में लेकिन उस दिन उस दुकानदार ने बहुत सारे blessings कमाई उस दिन के बाद हम किस दुकान पर जाएंगे हमेशा हम हमेशा और वो पांच लोग और वो पांच लोग जितने लोगों को बोलेंगे वो सारे उस दुकानदार के पास जाएंगे जो धन कमाते हैं, वो जरूरी नहीं है कि दुआई कमाते हैं, लेकिन जो दुआएं कमाते हैं, वो अपनी capacity से कई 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 गुणा धन कमाएंगे, यह 100% guarantee, यह 100% guarantee, यह करके देखना है, हर टाइम अपने फाइदे का सोचते सोचते हम ऐसे हो गये हैं अंदर, टाइट